Hello friends, welcome back to our channel. जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि आपकी जो एग्ज़ाम है वो जल्दी स्टार्ट होने वाली है। आपके पास 10 से 15 दिन का टाइम बचा है, तो इस दौरान आप किस तरह से अपनी प्रिपरेशन करें, इससे रिगार्डिंग अपन एक सीरीज चलाई है जिसमें अपन सारे सब्जेक्ट्स के बारे में बात करेंगे। BCom first year, second year, final year, सभी सब्जेक्ट्स के बारे में अपन बात करेंगे इनमें। तो आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे bcom_2nd_year का एक सब्जेक्ट है जिसका नाम है Cost Accounting, इसके बारे में अपन बात करेंगे। देखो जो Cost Accounting आपका जो सब्जेक्ट है ये एक स्कोरिंग सब्जेक्ट है, इसमें आपके Ache Marks आते हैं, hundred out of hundred marks आते हैं। जब आपका सिलेबस पूरा होता है तब आपके hundred out of hundred marks आते हैं। लेकिन अब आपको क्या करना है, केवल तीन क्वेश्चन अटेंड करने हैं तो आपकी डेफिनेटली हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स आने ही चाहिए इस Cost Accounting में। यानी ये आपका स्कोरिंग सब्जेक्ट है। देखो bcom_2nd है, इसमें आपके दो सब्जेक्ट है जो आपके स्कोरिंग रहने वाले हैं। ईजी सब्जेक्ट है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये स्कोरिंग सब्जेक्ट रहते हैं। एक तो है आपका एफएम यानी फाइनेंशियल मैनेजमेंट और एक आपका Cost Accounting. तो देखो Cost Accounting और फाइनेंशियल मैनेजमेंट दोनों ही क्या है, ईजी सब्जेक्ट है, आराम से तैयार हो जाती है, इसलिए इनमें स्कोरिंग सब्जेक्ट रहने वाले हैं ये दोनों के दोनों। आपको क्या करना है, जो Cost Accounting है एक बार इसके बारे में अपन डिटेल से देखते हैं कि कितने Chapters हैं, किसमें से आपके जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है वो बनते हैं, किनमें से आपके जो थ्योरी के क्वेश्चन है वो बनते हैं। अगर मैं बात करूँ इनमें यूनिट वाइज तो पाँच यूनिट है। इनमें देखो जो फर्स्ट यूनिट है इसमें आपके चार चैप्टर है, यूनिट नंबर सेकंड में आपके चार चैप्टर ही है, यूनिट नंबर थर्ड में आपके दो चैप्टर है, यूनिट नंबर फोर्थ में भी आपके दो चैप्टर है और सेम चीज आपके यूनिट नंबर फिफ्थ में भी दो चैप्टर है। अगर मैं बात करूँ Cost Accounting की, तो देखो जो Cost Accounting जो सब्जेक्ट है आपकी, इसमें आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन को ही करके जाना है, थ्योरी के भरोसे आपको बिल्कुल नहीं जाना है इस सब्जेक्ट में। तो देखो जो दूसरी जो न्यूमेरिकल सब्जेक्ट्स होती है उनमें तो क्या होता है कि जो पुराने जो पेपर्स में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो रिपीट हो जाते हैं थ्योरी के क्वेश्चन। लेकिन जो आपकी जो Cost Accounting है ना, इसमें आपको देखना हर साल आपको नया ही थ्योरी का क्वेश्चन देखने को मिलेगा, क्योंकि इसमें क्या है काफ़ी सारी थ्योरी के क्वेश्चन है तो रिपीट नहीं होते हैं, इनमें हर साल नया ही क्वेश्चन आता है थ्योरी का। तो इसमें आपको थ्योरी के भरोसे बिल्कुल नहीं जाना, क्योंकि थ्योरी आपको अलग ही देखने को मिलेगी एग्जाम में। तो आपको न्यूमेरिकल जो Chapters है ना उनको अच्छे से तैयार करना है। तो देखो अगर मैं बात करूँ यूनिट नंबर फर्स्ट में आपको कौन से कौन से Chapters करने चाहिए, यानी आपको पहले कौन से Chapters को पढ़ना चाहिए उनके बारे में अपन बात करते हैं Cost Accounting के। तो आपको जो सबसे पहले जो चैप्टर उठाना है वो उठाना है आपको यूनिट नंबर फर्स्ट का थर्ड और फोर्थ चैप्टर। इनका नाम है एक तो है मटेरियल कॉस्ट कंट्रोल और एक आपका valuation and issue of material. तो आपको ये दोनों चैप्टर उठाने हैं सबसे पहले Cost Accounting के अंदर, क्योंकि ईजी चैप्टर है, आराम से कर पाओगे। और ये दोनों Chapters में से डेफिनेटली एक में से न्यूमेरिकल क्वेश्चन आता है। पिछली बार जो है वो क्वेश्चन आया था मटेरियल कॉस्ट कंट्रोल में, तो इस बार ज़्यादा चांसेस है valuation and issue of material में। लेकिन मटेरियल कॉस्ट कंट्रोल को आपको छोड़ के नहीं जाना है, क्योंकि ये वाला जो चैप्टर है ये सेम चीज़ आपका एफएम में भी है, तो आपको वहाँ पे भी फायदा मिलेगा। और कई बार क्या होता है उसी चैप्टर पे से रिपीट हो जाता है क्वेश्चंस को, यानी एक साल में आया तो अगले साल भी रिपीट हो जाता है उसी चैप्टर में से। तो इसलिए आपको इस भरोसे नहीं छोड़ना इस चैप्टर को कि भाई इसमें से पिछली बार क्वेश्चन आ गया था, इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसलिए आपको थर्ड और फोर्थ Chapters आपको जरूर करना है।
और देखो इन दोनों में से आपको एक क्वेश्चन जरूर अटेंड करके आना है एग्जाम में, तो आपकी एक क्वेश्चन आपका यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा यूनिट नंबर फर्स्ट से। ये दोनों चैप्टर करने के बाद में आपको जो चैप्टर करना है वो करना आपको यूनिट नंबर फिफ्थ का चैप्टर है जिसका नाम है मार्जिनल कॉस्टिंग। ये वाला चैप्टर आपको इसके बाद में तैयार करना है। मार्जिनल कॉस्टिंग आपको न्यूमेरिकल के साथ साथ में इसकी आपको थ्योरी भी तैयार करनी है, क्योंकि देखो जो मार्जिनल कॉस्टिंग वाला जो चैप्टर है ये आपका Cost Accounting में तो है ही है, साथ में आपका ये एफएम में भी है, तो यहाँ पे नहीं तो वहाँ पे भी आपको इसका न्यूमेरिकल क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ज़्यादा चांसेस ये है कि दोनों जगह आपके यहाँ पे न्यूमेरिकल क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, मार्जिनल में से भी और वहाँ पे एफएम में भी इस चैप्टर में से आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। तो आपको कोशिश करनी है कि न्यूमेरिकल पोर्शन जो है वो आप अच्छे से तैयार करके जाओ, साथ में इसकी थ्योरी भी एक बार देख लेना, क्योंकि इसमें से पिछली बार न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछ लिया गया था, तो इसलिए आपको इसकी थ्योरी भी अच्छे से तैयार करके जाना है। तो इसके बाद में आपको जो चैप्टर तैयार करना है उसका नाम है ऑपरेटिंग कॉस्टिंग मेथड, और इसमें से आपको तैयार करना है न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को तैयार करना है, क्योंकि इसमें से न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन साथ में आपको इसकी थ्योरी भी करके जानी है, क्योंकि पिछली बार इसमें से न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ गया था, तो इस बार थ्योरी के चांसेस थोड़े ज़्यादा है, तो इसकी थ्योरी भी पढ़ के जाना। थ्योरी काफ़ी ईजी है इस चैप्टर की, ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड पूरा चैप्टर है, तो इसमें आपको आराम से इसकी थ्योरी याद हो जाएगी, क्योंकि इसमें आपकी जो देखो वेरिएबल कॉस्ट वगैरह होती है, फिक्स कॉस्ट वगैरह होती है, इनसे रिलेटेड ही आपके इसमें जो क्वेश्चन है थ्योरी के वो देखने को मिलेंगे, तो इसलिए आपको इस चैप्टर की थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल दोनों तैयार करना है। तो आपको ऑपरेट, ऑपरेटिंग कॉस्टिंग मेथड के बाद में आपको जो चैप्टर स्टार्ट करना है उसका नाम है प्रोसेस Cost Accounting, और इस बार के लिए इंपॉर्टेंट चैप्टर रहने वाला है ये आपका। इसमें से आपके न्यूमेरिकल क्वेश्चन आपको इस बार देखने को मिल सकता है, तो इसलिए आपको इस चैप्टर को अच्छे से तैयार करके जाना है, और इसमें से आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन इस बार देखने को मिल सकता है, तो इसकी जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है वो आपको अच्छे से तैयार करना है। साथ में आपको इसकी थ्योरी भी देख लेनी है। अगर मान लो गलती से थ्योरी का क्वेश्चन भी आ जाता है तो आप लोग थ्योरी का क्वेश्चन अटेंड करके आ सकते हो। तो ये वाला चैप्टर आपको तैयार करना है। इसके बाद में आपको जो चैप्टर तैयार करने हैं उनका नाम है, एक तो है आपका ओवरहेड कॉस्ट और साथ में आपको करना है मेथड्स ऑफ रेम्यूनरेटिंग लेबर। तो देखो जो Cost Accounting है इसमें आपको क्या करना है, स्कोर अच्छा करना है, तो इसलिए आपको सात चैप्टर पढ़ने ही पढ़ने हैं। कौन कौन से सात चैप्टर्स को आपको पढ़ना है मैं आपको वो बता देता हूँ। सबसे पहले आपको जो चैप्टर पढ़ना है उसका नाम है मटेरियल कॉस्ट कंट्रोल। इसके बाद में जो चैप्टर है वो उसका नाम है valuation and issue of material. इसके बाद में मार्जिनल कॉस्टिंग, फिर आपको पढ़ना है ऑपरेटिंग कॉस्टिंग मेथड को, फिर आता है आपका चैप्टर प्रोसेस Cost Accounting वाला। इसके बाद में आपको ओवरहेड कॉस्टिंग को देखना है और सबसे लास्ट में आपको देखना है मेथड ऑफ रेम्यूनरेटिंग लेबर को। इन चैप्टर्स को करना है। देखो जो स्टार्टिंग के जो चार चैप्टर्स है ये आपको अच्छे से आने चाहिए। देखो चार नहीं पांच ले लेना। स्टार्टिंग के जो पांच चैप्टर्स है ये आपको अच्छे से आने चाहिए, इनकी थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल आपको अच्छे से आनी चाहिए। अगर आप लोग ये पांच भी करके जाते हो तो भी आपके Ache Marks आ जाएंगे Cost Accounting के अंदर। लेकिन जहाँ तक वो कोशिश ये करना है कि सात के सात चैप्टर्स अगर आपसे हो रहे हैं तो सात के सात चैप्टर्स करके जाना। मैं एक बार फिर कहूँगा कि जो Cost Accounting आपकी जो सब्जेक्ट है इसमें आपको थ्योरी के भरोसे बिल्कुल नहीं जाना। इसमें आपको कोशिश यही करनी है कि आप लोग न्यूमेरिकल क्वेश्चन जहाँ तक हो सके वो अटेंड करो, क्योंकि स्कोरिंग सब्जेक्ट है, आप लोग आराम से इसमें Ache Marks ला सकते हो। तो जो मैंने आपको सात चैप्टर्स बताए आपको आपकी स्क्रीन पर नजर आ रहे होंगे, इन सात चैप्टर्स को आपको पहले तैयार करना है। इनकी थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल दोनों अच्छे से आपको आनी चाहिए, तो आपके Cost Accounting में Ache Marks आ जाएंगे।
अब देखो काफ़ी सारे students ऐसे भी हो गए जो ये जो मैंने आपको जो Chapters बताया आपने वो नहीं करके कोई दूसरे चैप्टर किए होंगे, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आपने जो पढ़ा वो बेस्ट है। तो आपने जो भी चीज़ पढ़ी है अगर आपने सही तरीके से पढ़ी है और आपको आती है तो आप उन चीज़ के साथ जा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ज़रूरी नहीं है जो मैंने आपको बताया वो आप पढ़ो। मैंने आपको वो चीज़ें बताने की, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू था, मैंने आपको वो चीज़ें बताने की कोशिश करी है जो सिंपल है और आप आराम से दस से पंद्रह दिनों के बीच में कर सकते हैं, तो मैंने वो चीज़ें आपको बताने की कोशिश करी है। अगर आप लोग ये भी पढ़ना चाहते हैं तो आप ये पढ़ सकते हैं, अदरवाइज आपने जो कर रखा है वो बेस्ट है। साथ में आपको क्या करना है, कम से कम आपको दो यूनिट तो आनी चाहिए ताकि आप लोग आराम से जो तीन क्वेश्चन है वो अटेंड करके आ सको। अब देखो अपन बात कर लेते हैं पेपर के पैटर्न को लेकर। तो देखो आपका जो पेपर का पैटर्न है वो एकदम सिंपल है सभी सब्जेक्ट्स का लेकर। आपको क्या करना है, आपके जो पेपर आएगा उसमें आपके दस क्वेश्चन आएंगे, उन दस में से आपको एनी थ्री क्वेश्चन अटेंड करने हैं। यानी एनी थ्री का क्वेश्चन का मतलब है आपकी जो यूनिट की जो बाउंडेशन थी पहले उसको भी यूनिवर्सिटी ने समाप्त कर दिया है, यानी आप किसी भी यूनिट का कोई भी क्वेश्चन अटेंड कर सकते हैं। आपको दस में से जो भी क्वेश्चन आता है आप उन क्वेश्चन को अटेंड करके आ सकते हैं। जैसे आपको एक यूनिट के दोनों क्वेश्चन आते हैं तो आप दोनों अटेंड कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जैसे आपके दस क्वेश्चन आए, उन दस में से आपको स्टार्टिंग के तीन आते हैं तो आप तीनों कर के आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, आपका पेपर कंप्लीट हो जाएगा।